हेलो एवरीवन, मैं हूँ अनीशा, COOK WITHANISHA में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ methi ka paratha, जो बहुत ही crispy और बहुत ही बहुत सारे लेयर्स वाले बनाऊंगी। तो आप मेरे साथ पूरा वीडियो देखिए, बिना स्किप किए हुए सभी टिप्स और ट्रिक्स मैं बताऊंगी। तो यहाँ मैंने मेथी का पत्ता जो है उसको अच्छे से धो के काट करके ले लिया है। यहाँ आटा ले लिया है मैंने दो कप। आप अपने हिसाब से जितना आपके घर में आदमी हो उस हिसाब से आटा ले सकते हैं। और इसमें अब मैंने नमक डाल दिया है और इसमें अब जो है मैं कलौंजी डालूंगी। तो कलौंजी ले लेके उसको दोनों हाथ से अच्छे से रब कर लें, जिससे उसका स्वाद जो है बहुत अच्छा आता है। और पराठे में कलौंजी का स्वाद बहुत अच्छा आता है और ठंडी के मौसम में जो है ये बॉडी के लिए गर्माहट भी होता है। इसी तरह अजवाइन भी आधी छोटी चम्मच ले लेंगे और वो भी रब करके डाल देंगे। और अब यहाँ मैंने one fourth teaspoon baking powder ले लिया है, जिससे पराठा बहुत ज़्यादा खास्ता बनेगा। तो यहाँ पर मैंने इसलिए थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डाला है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। अब यहाँ मैं थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च डालूंगी, ये तीखा नहीं होता है, बहुत हल्का माइल्ड तीखा होता है ये। तो यहाँ मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाल दिया है और आधी छोटी चम्मच है मैं जो है इसमें जीरा का पाउडर डालूंगी। मसाला आप अपने अनुसार स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ मेथी के पराठे में जो है मसाले अच्छे लगते हैं, टेस्टी लगते हैं, इसलिए मैं डाल रही हूँ। और ये थोड़ा सा हल्दी का पाउडर मैंने डाल दिया है इसमें। और यहाँ थोड़ा सा एक चम्मच के बराबर घी डाल देंगे, जिससे हमारा पराठा बहुत ज़्यादा crispy होगा। और यहाँ मैं डालने जा रही हूँ दही, आधा कप दही है ये, ज़्यादा खट्टा नहीं है, ये बहुत कम खट्टा है। तो आधा कप दही मैं ले रही हूँ। और दही से ही जो हमारा पराठा है बहुत ज़्यादा crispy बनता है, इसलिए मेथी के पराठे में दही का स्वाद भी बहुत अच्छा आता है, इसलिए मैंने यहाँ पर दही डाला है। और इस सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और इसमें जो हमारा मेथी का पत्ता कटा हुआ है वो ऐड कर देंगे। और इस सबको अच्छे से मैं गूंध लूँगी। बहुत अच्छे से इसको मिक्स करना है ताकि हमारा पराठा बहुत crispy बने। तो इस सबको बहुत अच्छे से मिक्स कीजिए। और जो है यहाँ मैंने हल्का गुनगुना पानी लिया है, तो पानी थोड़ा गुनगुना लीजिएगा, इससे पराठा बहुत अच्छा बनता है। और इसका एक नरम आटा जो है गूंद के हम तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने आटा लगा लिया है। इसी कंसिस्टेंसी में आटा हमारा होना चाहिए, ना ज़्यादा ढीला होना चाहिए और ना ही ज़्यादा टाइट होना चाहिए। अब इस पर मैं थोड़ा सा ऑयल लगा के इसको रेस्ट करने के लिए पंद्रह से बीस मिनट छोड़ दूँगी ताकि आटा जो है फूले और सारे मसाले आटा में अच्छे से मिक्स हो जाए और उसका अच्छा सा स्वाद आए। तो इसके लिए इसको थोड़ी देर ढक के पंद्रह बीस मिनट हम रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। अब पंद्रह बीस मिनट हो चुका है। अब ये देखिए हमारा आटा कितना स्मूथ हो चुका है और शाइनी भी लग रहा है। अब इसके हम छोटे छोटे पेड़े काट लेंगे छोटे छोटे लोई बना लेंगे। जितना बड़ा आपका पराठा बनाना हो उस हिसाब से लोई कर लीजिए। मैं यहाँ दो तरह से पराठा बनाना आपको दिखाऊंगी। एक गोल पराठा बनाऊंगी बहुत सारे लेयर्स वाले और एक मैं ट्रायंगल में पराठे बना के दिखाऊंगी, वो भी बहुत सारे लेयर्स उसमें भी आएंगे। तो यहाँ अभी मैं गोल वाला दिखा रही हूँ। तो इसको हम आटा लगा के, पलोथन लगा के अच्छे से बेल लेंगे गोल गोल। और अगर अभी साइड से थोड़ा फटे भी तो कोई बात नहीं है, क्योंकि अगर किसी मेथी में डंठल रह जाता है तो वहाँ से वो साइड से निकलता है, लेकिन इसका हम लेयर करेंगे तो अभी कोई दिक्कत नहीं है। इसमें अब थोड़ा सा घी या ऑयल जो भी आपको पसंद हो वो आप ले सकते हैं, तो वो लगा दें अच्छे से और इसके ऊपर चारों तरफ फैला दें। और अब इस पर थोड़ा सा आटा छिड़क देंगे। देखिए इस तरह से थोड़ा सा आटा डाल देंगे और बीच से इसको हम कट कर लेंगे और इसको ऐसे राउंड में मोड़ते जाएंगे। ध्यान से देख लीजिए, इस तरह से इसको गोल गोल चारों तरफ से इसको हम मोड़ लेंगे ऐसे। ये देखिए ये मुड़ चुका है। अब इसको हम बीच से दबा देंगे और इसको अच्छे से राउंड में हम बेल लेंगे। जो नीचे का जो लास्ट का पार्ट रहता है उसे अंदर की तरफ दबा देंगे ताकि वो निकले ना, और इसको एकदम गोल हम बेल लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से हमारा पराठा बेल रहा है। इसी तरह से हम इसको बेल लेंगे और उसको पका लेंगे। अब ये मैं ट्रायंगल वाला बना रही हूँ, तो इसमें भी इसी तरह ऑयल लगा के मैं आपको ट्रायंगल वाला भी बेल के अभी दिखा देती हूँ। फिर हम दोनों पराठा पकाएंगे एक साथ। इसमें भी ऐसे ही करके इसको अच्छे से ट्रायंगल करेंगे। उसमें भी हम ऑयल लगा के आटा छिड़केंगे और फिर उसको फोल्ड करते जाएंगे और इस तरह से ट्रायंगल में हम इसको भी बेल लेंगे।
ये देखिए, तो अभी से आपको इसका लेयर दिख रहा होगा कि लेयर जो है वो अलग हो रहा है। ऑयल लगा के और आटा छिड़कने से जो है लेयर बहुत अच्छे से निकल के आ जाता है। अब हम पराठा को सेक लेंगे। तो ये देखिए, हमारा पराठा सिक रहा है कितना अच्छा से, दोनों साइड से अच्छे से सेक लें इसको बहुत बढ़िया से। और मैं एक और आपको ट्रायंगल वाला बेल के दिखा देती हूँ इस तरह से हमको बेलना है। और ये देखिए हमारा पराठा जो है अच्छे से सिक गया है। इसमें घी या ऑयल अपने हिसाब से लगा के इसको दोनों तरफ से अच्छे से सेक लें। ये देखिए कितना अच्छा फूल गया है और बहुत ही crispy जो है ये पराठा बनके तैयार हुआ है। मैं आपको ये जो गोल वाला मैं बनाई थी वो है, ये देखिए कितने अच्छे से इसका पूरा लेयर निकल के आया है। और इसी तरह जो है ये देखिए, इसी तरह से हमारा ट्रायंगल वाला भी इसी तरह खास्ता बना है। ये देखिए, और मैं एक और पराठा आपको सेक के दिखा देती हूँ कि ये देखिए इसमें भी कितना अच्छा लेयर जो है तवे पर ही निकल रहा है। बहुत अच्छे से ये हमारा सारा मैंने ट्रायंगल वाला और गोल वाला मैंने बना के पराठा तैयार कर लिया है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thank you for watching my video.